नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पोखराज गिरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसे ही सितंबर का महीना खत्म हुआ तो 16 से 30 सितंबर तक के जो महत्वपूर्ण current affairs है उन सभी को लेकर मैं आप सभी के सामने हाजिर हो चुका हूं। ठीक है, तो बेसिकली हमारा ऑब्जेक्टिव ये रहेगा कि इस टाइम पीरियड में जितने महत्वपूर्ण current affairs थे उसको हम लोग प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या कर लें, बहुत अच्छे से एनालाइज कर लें। और बिना समय को वेस्ट करे शुरू करते हैं। और पहले हम लोग आ जाते हैं खाली स्लाइड पर, और खाली स्लाइड पे क्या है तो एक साहित्यकार। ठीक है, अब इसके लिए कोड याद रखिएगा। अगर मैं हिंदू धर्म की बात करूं ना तो कुछ बहुत इंपॉर्टेंट धार्मिक ग्रंथ हैं। क्या क्या है धार्मिक ग्रंथ? तो एक है गीता, फिर पुराण और उपनिषद। तो हिंदू धर्म की बात करें तो तीन बहुत इंपॉर्टेंट धार्मिक ग्रंथ हैं। ठीक है, अब यहीं से हमारे साहित्यकार भी निकलेंगे और उनकी रचनाएं भी। तो साहित्यकार का नाम है गीता शर्मा। ठीक है, तो गीता शर्मा जी साहित्यकारा और इनकी रचनाएं तो ध्यान रखना, पहली है पुराण से शिव महापुराण, पुराण से शिव महापुराण, और उपनिषद से है ईशादि नौ उपनिषद। इन दोनों की बात करूं, शिव महापुराण, ईशादि नौ उपनिषद, तो ध्यान रखना असल में ये दोनों ना संस्कृत महाकाव्य जो है उसका छत्तीसगढ़ी में गद्यानुवाद है। समझ में आया? तो मैंने क्या कहा, कैसे याद रखोगे? तो तीन धार्मिक ग्रंथ गीता, पुराण, उपनिषद। गीता से ध्यान रखना है क्या, तो साहित्यकारा हैं गीता शर्मा जी, और पुराण से शिव महापुराण इनकी एक रचना, दूसरी ईशादि नौ उपनिषद, उपनिषद से। ये दोनों संस्कृत महाकाव्य का छत्तीसगढ़ी में क्या है, गद्यानुवाद। आजकल पूछने लगा है क्या है, तो ध्यान रखना गद्यानुवाद है ये। क्लियर है? तो यहां पर हमने क्या किया, अपने साहित्यकार जी को देख लिया। अब इसके बाद क्या करते हैं यार, तो पिछले वीडियो में हमने कुछ क्वेश्चंस देखे थे, उनको भी देख लेते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन, स्वीप एसएसआर रैप निम्न में से किससे संबंधित? आपको याद होगा कांकेर के स्वीप टीम ने क्या किया था, इस रैप को बनाया था। और फोटोयुक्त मतदाता सूची से ये संबंधित था, अगर आपको अच्छे से याद हो तो। मैंने वो रैप को आपको सुनवाया भी था वीडियो में। नेक्स्ट, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2023 से सम्मानित डॉक्टर ब्रिजेश पांडे किस स्कूल के प्राचार्य हैं? तो हमने देखा था स्वामी आत्मानंद स्कूल अंबिकापुर के ये प्राचार्य हैं। ठीक है। थर्ड क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ का पहला एडवेंचर स्पोर्ट्स प्रशिक्षण केंद्र कहां स्थापित किया गया था? तो हमने देखा था जशपुर डिस्ट्रिक्ट के देश देखा में इसको स्थापित किया गया था। और फाइनली पोठलईका अभियान में बेमेतरा देखा था अपन ने, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को किस संस्था द्वारा ट्रेनिंग दी गई थी? तो इसे ट्रेनिंग दी गई थी यूनिसेफ के द्वारा। किसके द्वारा? यूनिसेफ के द्वारा। तो ये सारी चीजें हैं जिसको हमने पिछले वीडियो में देखा था। तो मैं ऐसी आशा करता हूं कि यहां तक तो आपको प्रॉपर्ली समझ में आया ही होगा। अब 16 से लेकर 30 तक के जो महत्वपूर्ण current affairs हैं वहां तक अपन आते हैं। सबसे पहले स्वच्छता ही सेवा अभियान 15 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर तक। अब आपको पता होना चाहिए स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण ये योजना कईयों बार अपन देख चुके हैं। इसी योजना के अंतर्गत 15 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर 2023 तक ग्रामीण क्षेत्रों में स्वच्छता ही सेवा अभियान जो है वो चलाया जा रहा है। ठीक है, इस बार का थीम क्या है? तो थीम है कचरा मुक्त भारत। समझ में आया? 2023 का थीम क्या है? कचरा मुक्त भारत। इसको युक्त भारत मत कर देना, कचरा मुक्त भारत है। ठीक है कि नहीं है? अब इस थीम के अंतर्गत बहुत सारी अलग-अलग प्रकार की एक्टिविटीज, गतिविधियां जो है वो आयोजित की जाएंगी। अब इस आयोजन या इस अभियान के तहत क्या होगा, तो ध्यान आपको रखना है कि ऐसे स्थलों को चिन्हांकित किया जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? मार्क किया जाएगा जहां पर कूड़ा क्या होता है, जमा होता है। ठीक है, और उसके बाद क्या की जाएगी? अब ये तो ऑलरेडी चल रहा है, क्यों? क्योंकि आप 1 अक्टूबर को वीडियो देख रहे हो, मतलब ये स्थान चिन्हांकित किए जा चुके हैं। तो इस योजना के अंतर्गत ऐसे स्थानों को चिन्हांकित किया गया है जहां पर कूड़ा जमा होता है और उसकी क्या की जाएगी या की जा रही है, तो साफ सफाई की जा रही है। ठीक है, और वहां पर भविष्य में, फ्यूचर में, अब भैया अभियान तो खत्म हो जाएगा लेकिन कूड़ा फेंकने वाले लोग थोड़ी खत्म होंगे, तो कूड़ा तो पड़े रहेगा, फिर से कूड़ा आएगा, फिर से कोई व्यक्ति कूड़ा फेंकेगा। ठीक है, तो क्या किया जाएगा, इसके लिए लोगों को भी क्या किया जाएगा, थोड़ा सा समझाया जाएगा, एजुकेट किया जाएगा, ताकि भविष्य में वहां पर कूड़ा जमा ना हो। इसके लिए लोगों को प्रेरित किया जाएगा कि भैया अपने आदत में क्या करिए, परिवर्तन करिए, और ऐसा लगातार 3 महीने तक किया जाएगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कूड़ा जहां पर एकत्रित होता है उस जगह की सफाई कर देंगे तो साफ तो हो गया। फिर लोगों को लगातार प्रेरित करेंगे, मोटिवेट करेंगे तीन महीने तक कि भैया वहां कचरा मत फेंको, ऐसे कचरा फेंकने के लिए जाओगे ऐसा हाथ जोड़ के खड़े हो जाना, झन फेंक झन फेंक ऐसा करके। समझ में आया कि नहीं आया? <laughs> तो कोई भी कचरा फेंकने जाएगा देखेगा दादा यहाँ कर तो मन के खड़े हैं, कहाँ फेंकत बन ही कि वहां पर नहीं फेंकेगा। समझ में आया? तो ये मजाक कर रहा हूं, बट ये अच्छी पहल है ना। आप कचरा फेंकने से लोगों को रोकोगे तो अपने आप कचरा कम हो जाएगा। ठीक, बहरहाल अब क्या करते हैं, तो अब अपन आ जाते हैं क्वेश्चन पर। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं प्रीलिम्स की, तो आपको सीधा पूछेगा कि स्वच्छता ही सेवा अभियान जो है ये आयोजित कब से कब तक हुआ? तो 15 सितंबर से 2 अक्टूबर। ठीक है। सेकंड पूछेगा कौन सी योजना के अंतर्गत, तो स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण। ठीक है। उसके बाद इसका थीम क्या था? कचरा मुक्त भारत। अच्छा, एक बड़ा क्वेश्चन भी पूछ सकता है, एक क्वेश्चन दे देगा, बोलेगा स्वच्छता ही सेवा अभियान है, इससे संबंधित नीचे दिए गए जो स्टेटमेंट्स है उनका परीक्षण कीजिए और क्या सही है क्या गलत है बताइए। फिर ये कब से कब तक हुआ, कौन सी योजना के अंतर्गत चल रहा है, इसका उद्देश्य क्या है, उसके बाद इसका थीम क्या है, ये सारा दे देगा, पूछेगा कौन सा सही है कौन सा गलत है बताइए करके। क्लियर है कि नहीं है? अच्छा, नेक्स्ट आपको ध्यान में रखना है कि अगर मेंस की बात करूं तो आपको स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण इसको 30 वर्ड्स में रेडी कर लेना है। समझ में आया कि नहीं आया? स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण को अगर आप रेडी कर लोगे तो मेरे हिसाब से 30 वर्ड्स का एक क्वेश्चन आपका रेडी हो जाएगा। क्लियर? तो मेरे हिसाब से यहां तक चीजें जो है वो क्या हो गई, कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है? तो ऊर्जा संरक्षण, एनर्जी कंजर्वेशन, इसके क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए, एक्सेलेंट वर्क करने के लिए क्या किया गया है भैया? तो छत्तीसगढ़ को एक नेशनल अवार्ड मिला है। तो आपको पता होना चाहिए हमारे यहां क्रेडा है, Chhattisgarh renewable energy development agency, Chhattisgarh राज्य अक्षय ऊर्जा विकास अभिकरण। ठीक है, ये बेसिकली इसका गठन हुआ है 25 मई 2001। ये प्रीच का क्वेश्चन बन जाएगा, समझ में आया? इसका उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव क्या है? तो हमारे राज्य में अक्षय ऊर्जा का विकास, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज जो है उसका क्या करना, डेवलपमेंट करना इसका मुख्य उद्देश्य है। दूसरा ध्यान रखना, ये हमारे राज्य की एजेंसी है, स्टेट एजेंसी है ये। तो सबसे पहले हम अवार्ड को बाद में देखेंगे, पहले हम समझ लिए कि क्रेडा क्या है। और क्रेडा के माध्यम से बहुत सारी योजनाएं चलती हैं। एक आप सब जानते होंगे सौर सुजला योजना, इसके बारे में कई बार आप लोगों ने पढ़ा होगा। ठीक है, तो वापस अपने टॉपिक पर आते हैं। क्या है कि एनर्जी कंजर्वेशन के क्षेत्र में एक्सीलेंट प्रदर्शन करने के लिए, उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए छत्तीसगढ़ को एक नेशनल अवार्ड मिला है। तो हमारा जो क्रेडा है ना, उसको नई दिल्ली में एक समारोह आयोजित किया गया था ऊर्जा संरक्षण के लिए, और उस समारोह में राष्ट्रीय स्तर पर स्टार परफॉर्मेंस का अवार्ड दिया गया है। ठीक है कि नहीं है? अब इसको देने वाले कौन है? तो आप यहां पर देखो लिखा होगा सीम, SEEM। तो SEEM क्या है? Society of energy engineers and managers. समझ में आया? तो अभी तक क्या देखे हैं? ऊर्जा संरक्षण में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए क्रेडा जो है किया है उत्कृष्ट कार्य उसने, और इसलिए हमारे राज्य को क्या किया गया है? तो नेशनल अवार्ड मिला है। कौन दिया है? तो सीम दिया है, society of energy engineers and managers. ठीक है कि नहीं है? कहां पर दिए हैं? तो नई दिल्ली में दिए हैं, यहां भी पता चल गया। नेक्स्ट कब मिला है? तो 21 सितंबर, 21 ऑफ सितंबर को मिला है, जब 8th national energy management award समारोह जो है ये क्या किया गया था? आयोजित किया गया था। तो हुआ क्या कहानी? 21 सितंबर को दिल्ली में 8th national energy management award festival आयोजित किया गया, जिसमें उत्कृष्ट प्रदर्शन किया क्रेडा ने। उस आयोजन में नहीं किया है उत्कृष्ट प्रदर्शन, उत्कृष्ट प्रदर्शन क्रेडा करते आ रहा है लगातार पिछले 3 साल से, आगे बताऊंगा किस लिए, तो एनर्जी कंजर्वेशन के फील्ड में, और इसीलिए उसको रिकग्निशन मिला। अब उसको अकेले थोड़ी मिलेगा जी, ये तो हमारे राज्य की संस्था है ना, इसलिए हमारे राज्य को मिला। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, फिर से बता देता हूं, 21 ऑफ सितंबर को क्या हुआ? तो दिल्ली में 8th national energy management award आयोजित किया गया। ठीक है, उसमें छत्तीसगढ़ को क्रेडा के लिए कह लो, क्रेडा ने अच्छा काम किया, उसके लिए छत्तीसगढ़ को क्या मिला है? तो बहुत शानदार स्टार परफॉर्मेंस का अवार्ड मिला है। किसने दिया है? SEEM, society of energy engineers और मैनेजर्स। तो लगातार 3 साल से ये अवार्ड 2020, 21 और 22 से क्रेडा को मिल रहा है। समझ में आया कि नहीं आया? और क्रेडा हमारे राज्य की एजेंसी है, ये भी बता चुका हूं। ठीक है, क्रेडा और क्या क्या कर रहा है हमारे यहाँ ऊर्जा संरक्षण को, एनर्जी कंजर्वेशन को बढ़ावा देने के लिए? तो ध्यान रखना, बहुआयामी जागरूकता कार्यशाला, तो लोगों के लिए ये एक मल्टी डायमेंशनल, ठीक है, अब जागरूकता बोलोगे तो लोगों क्या करना, तो जागरूक कर देना जी, और कार्यशाला बोलोगे तो क्या है, वर्कशॉप। समझ में आया? तो ऐसे वर्कशॉप्स मल्टी डायमेंशनल रूप से क्रेडा आयोजित कर रहा है, जिसके माध्यम से लोगों क्या किया जा रहा है, अवेकन किया जा रहा है, जागरूक किया जा रहा है। ठीक है, अच्छा, इसके आयोजन से ये क्या कर रहा है, तो ऊर्जा दक्ष उपकरण के उपयोग को बढ़ावा भी दे रहा है। हमारे यहां एनर्जी एफिशिएंट जो उपकरण है, ठीक है कि नहीं है, इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कि एनर्जी एफिशिएंट है, उसको भी क्या करता है, ये प्रमोट करता है, बढ़ावा देता है। ठीक है, ग्रामीण क्षेत्र, रूरल एरियाज में ऊर्जा दक्ष उपकरण, एनर्जी एफिशिएंट इंस्ट्रूमेंट्स को बढ़ावा देने के लिए इसने क्या किया है, 77, 77 ग्रामों को मॉडल ऊर्जा दक्ष ग्राम के रूप में विकसित किया है। वैसे ही छप्पन, 56 हेल्थ सेंटर्स, स्वास्थ्य केंद्र को मॉडल ऊर्जा दक्ष स्वास्थ्य केंद्र के रूप में और 376 शासकीय स्कूल को मॉडल ऊर्जा दक्ष शासकीय स्कूल के रूप में इसने डेवलप किया है, विकसित किया है, जहां पर एनर्जी एफिशिएंट इक्विपमेंट्स जो है वो इंस्टॉल किए गए हैं। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे। अब अगर आ जाएं एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तो क्वेश्चंस पे सबसे पहले पूछेगा कि ये जो ऊर्जा संरक्षण है इसके क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए छत्तीसगढ़ को कौन सा अवार्ड मिला है, तो स्टार परफॉर्मेंस का अवार्ड मिला है पहला। ठीक है, क्यों मिला है? ऊर्जा संरक्षण। दूसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन कौन दिया है? सीम दिया है। चौथा क्वेश्चन कब मिला है? 21 सितंबर को मिला है। पांचवा क्वेश्चन कहां मिला है? नई दिल्ली में मिला है, 8th national energy management award programme में। ठीक है कि नहीं है? तो ऐसे 1 2 3 4 5, 5 एमसीक्यूज आपको यहां से इजीली बन सकते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? नेक्स्ट अगर आप चाहो तो मेंस में जब ऐसे लिख रहे हो और एनर्जी कंजर्वेशन से संबंधित कोई ऐसे आए तो आप क्या कर सकते हो, क्रेडा के बारे में लिख सकते हो। एक अप्लाइड क्वेश्चन की बात करूं तो प्री में क्रेडा स्थापना कब हुई, स्टैब्लिशमेंट कब, ये पूछ सकता है। मेंस की अगर बात करोगे तो क्रेडा को ना 30 वर्ड्स में पूछ लेगा। क्रेडा के ऊपर क्या करो, लिख लो, पेपर नंबर 5 में देगा 30 वर्ड्स में शॉर्ट नोट क्रेडा के ऊपर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, छत्तीसगढ़ का पहला इथेनॉल प्लांट, ये सब जान गए होंगे, इसमें कुछ, कुछ बहुत विशेष बताने के लिए है नहीं। हम लोग के यहाँ एक प्रोग्राम चल रहा है भारत में, क्या है, इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग चाह रहे हैं कि फ्यूल में इथेनॉल को ब्लेंड करें। अब भैया आपको पता है फॉसिल फ्यूल महंगा है, इथेनॉल सस्ता होगा, दोनों को मिला दोगे तो जो पावर फ्यूल बनेगा, तो पावर फ्यूल क्या होगा, सस्ता होगा। तो पावर फ्यूल कुछ नहीं है, पावर फ्यूल क्या है हमारा fuel, petrol diesel plus ethanol. तो ये तो महंगा है, सस्ता है, दोनों को मिला दोगे थोड़ा सस्ता होगा। अब इसके लिए सरकार क्या कर रही है, कोशिश कर रही है कि कैसे भी करके इथेनॉल जो है उसके उत्पादन को बढ़ाया जाए। और कैसा इथेनॉल हो, बायो इथेनॉल हो।
और बायो इथेनॉल मतलब कैसे? एग्रीकल्चर के वेस्ट प्रोडक्ट से बन जाए। तो एग्रीकल्चर के वेस्ट प्रोडक्ट से अगर बन जाए तो क्या होगा? कृषकों की आय बढ़ जाएगी। और उसी दिशा में पहला कदम क्या लिया गया है? तो हमारा जो भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाना है, कोऑपरेटिव शुगर मिल है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट में? कबीरधाम में। उसी के पास क्या किया गया है? एक ठो इथेनॉल प्लांट स्थापित किया गया है। क्या करेंगे? जो भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाना है, कोऑपरेटिव शुगर मिल है, वहां से जब शुगर बनाने के लिए आप गन्ने को बेचोगे तो गन्ने की जो खोई बचेगी, क्या बचेगी? खोई, जिसको इंग्लिश में क्या बोलोगे? शुगर केन बगास। इससे क्या किया जाएगा? इससे बनाया जाएगा क्या? इथेनॉल। उत्पादन शुरू में कितना रहेगा? रोजाना 80 किलो लीटर इथेनॉल बनेगा। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक बात है। चलो भाई, बहुत बढ़िया बात है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, सबसे पहले बात पूछेगा पहला बायो इथेनॉल प्लांट कहां खुला? कबीरधाम या भोरमदेव फैक्ट्री के पास। ये पहला क्वेश्चन हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है कि नहीं है? सेकंड क्वेश्चन इसका उत्पादन पूछ लेगा, 80 किलो लीटर क्या है इसका उत्पादन है। मेंस की अगर बात करोगे तो मेंस में अगर फ्यूल से, एनर्जी से संबंधित कोई ऐसे आता है तो आप उसमें इस फैक्ट को क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो मेंस में, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ जाते हैं। थर्टी एट्थ राजा चक्रधर समारोह। अब आपको पता होगा राजा चक्रधर कौन थे? तो राजा चक्रधर जो थे वो रायगढ़ रियासत के राजा थे। पूरा नाम था राजा चक्रधर सिंह, ठीक है। तो चक्रधर समारोह 19 से लेके 21 सितंबर तक आयोजित किया गया। कहां किया गया है? तो रायगढ़ में ही होता है ये, ठीक है। और कब चालू होता है याद रखना, हमेशा हर साल गणेश चतुर्थी के दिन स्टार्ट होता है ये। तो 19 से लेके 21 सितंबर आयोजित हुआ चक्रधर समारोह, कहां? रायगढ़ में, ठीक है। और रायगढ़ रियासत के राजा थे राजा चक्रधर। राजा चक्रधर के बारे में 2016 में क्वेश्चन आया था, निम्न में से कौन फेमस कथक डांसर थे? आंसर लिया था राजा चक्रधर। राजा चक्रधर के बारे में ध्यान रखना कि ये जो राजा चक्रधर है ना, ये बहुत फेमस तबला वादक भी थे। इसके अलावा बहुत फेमस क्या थे ये? कथक नृत्य भी बहुत करते थे, उसके लिए भी बहुत फेमस थे। इसी के ऊपर इन्होंने एक बुक भी लिखा जिसका नाम है क्या? नर्तन सर्वस्व, समझ में आया? नर्तन सर्वस्व, ये बुक लिखा था कथक के ऊपर इन्होंने, ठीक है। तो तबला वादक बहुत फेमस थे और बहुत फेमस कथक डांसर भी थे, और कथक डांस के ऊपर उन्होंने बुक लिखी थी जिसका नाम क्या था? नर्तन सर्वस्व। नाम क्या था? राजा चक्रधर। इवन जब आजादी के बाद ये जो देसी रियासत थे इनका विलय हुआ छत्तीसगढ़ में, असेशन हुआ, तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन में भी यही साइन किए थे राजा चक्रधर रायगढ़ से। समझ में आया? इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन में कौन साइन किया था? राजा चक्रधर ही किए थे। और बढ़िया बात बताऊं, इनको एक उपाधि मिली थी संगीत सम्राट की, और ये उपाधि देने वाले कौन थे? वाइसरॉय लॉर्ड लिनलिथगो। लॉर्ड लिनलिथगो ने इनको संगीत सम्राट जो है उसकी उपाधि क्या किया था? विभूषित किया था। क्लियर है? तो इतना तो हमने राजा चक्रधर के बारे में देख लिया। अब थर्टी एट्थ सीक्वेंस का हुआ राजा चक्रधर समारोह, कहाँ हुआ? रायगढ़। कब से कब तक? 19 से 21 सितंबर, ठीक है। नगर निगम का जो ऑडिटोरियम है वहां पर शाम 6 बजे ये स्टार्ट हुआ, ठीक है। कलेक्टर साहब ने पहली बार गणेश चतुर्थी के दिन क्या किया था? अवकाश दिया था, ठीक, लोकल हॉलिडे दिया था। क्यों दिया था? क्योंकि गणेश चतुर्थी के दिन ही ये स्टार्ट होता है। नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है, अगर इसमें से क्वेश्चंस की बात करोगे तो अभी तक तो मैं चक्रधर समारोह से बहुत ज्यादा क्वेश्चन देखा नहीं हूं गत वर्षों में, लेकिन राजा चक्रधर से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। जैसे एक फेमस कथक डांसर, ये क्वेश्चन आ चुका है ऑलरेडी प्री में। फिर पूछ सकता है नर्तन सर्व से किसने लिखा, ये बन सकता है। फिर पूछ सकता है कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन में कौन साइन किया था, तो तीसरा क्वेश्चन। तो ध्यान रखना रायगढ़ रियासत से इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन विलय पत्र में साइन करने वाले राजा चक्रधर थे। संगीत सम्राट की उपाधि किसकी थी, ये क्वेश्चन हो सकता है। किसने दी थी? लॉर्ड लिनलिथगो, ये भी क्वेश्चन। तो ये 5-6 एमसीक्यू आप यहां से तैयार कर सकते हैं राजा चक्रधर के बारे में। फिर पूछ सकता है कि चक्रधर समारोह हुआ वो कौन से क्रम का था, तो थर्टी एट्थ। उसके बाद पूछेगा कब से कब तक, तो 19 से 21। तो ऐसे 5 से 6 एमसीक्यूज जो है वो यहां पर बन सकते हैं। मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये नहीं है, ठीक। हम नेक्स्ट टॉपिक पर आ जाते हैं। क्या है भाई? महिला समृद्धि सम्मेलन ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर 2023 को भिलाई का जो जयंती स्टेडियम है यहां पर क्या हुआ? महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए, वेमेन एम्पावरमेंट को और प्रमोट करने के लिए महिला समृद्धि सम्मेलन जो है इसका आयोजन किया गया, ठीक है। बहुत बढ़िया। इस आयोजन में शामिल होने वाले आप देख रहे हैं प्रियंका गांधी जी स्वयं जो है इस आयोजन में क्या हुई थी, शामिल हुई थी, ठीक। तो राज्य सरकार द्वारा महिलाओं महिलाओं के सशक्तिकरण से विमेन एम्पावरमेंट से संबंधित कितनी चीजें की गई हैं, यहां पर इसका क्या किया गया, उल्लेख भी किया गया। जैसे कि महिला स्व सहायता समूह जो है उसके 12.77 करोड़ के ऋण थे, उसको क्या किया गया, माफ किया गया। विमेन एंटरप्रेन्योर जो हैं उनको व्यापार उद्यम के लिए 10 से 50 लाख तक की क्या की जाती है, आर्थिक सहायता दी जाती है। विशेष प्रकार के अलग अनुदान है, बेनिफिट्स हैं इनके लिए। डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड, जिला खनिज न्यास मद, इसमें नीति निर्माण में, इसमें जो पॉलिसी मेकिंग है, इसमें भी अब क्या होगा, महिलाओं को ग्राम सभा में 50% तक का क्या किया जाएगा, आरक्षण दिया जाएगा। उसके बाद छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन बिहान, जिसके माध्यम से क्या किया जाता है, तो ग्रामीण इलाकों में नए रोजगार के अवसरों का सृजन किया जाता है। उसमें भी क्या किया गया, उसके अंतर्गत 20 लाख आर्थिक रूप से जो कमजोर परिवार की महिलाएं थीं, कितनी संख्या, 1.85 लैक्स, इनको स्व सहायता समूहों से जोड़ा गया। ठीक है, और finally sustainable development goals SDG सूचकांक 2020-21 के अनुसार जो लैंगिक समानता है उसमें देश में छत्तीसगढ़ क्या है, अग्रणी राज्य है। इतनी सारी चीजें वहां पर बताई गई हैं। ठीक है, एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या महत्वपूर्ण है भाई, तो ध्यान रखना सबसे पहले कि महिला समृद्धि सम्मेलन कब आयोजित किया गया, क्वेश्चन नंबर 1, 21 सितंबर 2023। अगला क्वेश्चन रहेगा कहां आयोजित हुआ, जयंती स्टेडियम भिलाई में। तीसरा, इसका उद्देश्य क्या था, तो महिला सशक्तिकरण को क्या करना, बढ़ावा देने के उद्देश्य से। ऐसा भी हो सकता है कि पूछ लेगा कि भैया महिला समृद्धि सम्मेलन जो है इससे संबंधित जो स्टेटमेंट्स है बताइए क्या सही है क्या गलत है करके, और उसके बाद फिर ये 3-4 स्टेटमेंट्स रहेंगे, आपको बताना रहेगा क्या सही क्या गलत है। क्लियर है? मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से कहोगे ना तो ध्यान रखना बिहान, इसको आप 30 वर्ड्स में पेपर नंबर 5 के लिए रेडी कर लेना। एज अ होल ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है। महिला सशक्तिकरण से संबंधित अगर कोई ऐसे आ गया तो आप इस फैक्ट्स को यहाँ पर यूज कर सकते हैं कि महिला समृद्धि सम्मेलन जो है हमारे यहाँ आयोजित किया गया, और ये सारे फैक्ट्स को आप डाल सकते हैं कि महिला सशक्तिकरण, विमेन एम्पावरमेंट से संबंधित कौन-कौन सी चीजें छत्तीसगढ़ में लगातार हो रही हैं। ठीक है भाई, नेक्स्ट देख लेते हैं। Raipur में तैयार हुआ है छत्तीसगढ़ का फर्स्ट टेनिस एकेडमी। ठीक है भाई, तो ये जो टेनिस एकेडमी है यहाँ पर एक ठो मुख्य सिंथेटिक कोर्ट है और 5 ठो प्रैक्टिस के लिए कोर्ट है। ठीक, इसका उद्घाटन कौन किए हैं, तो 27 सितंबर को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल करेंगे लिखा है। 27 सितंबर तो निकल चुका है, तो ऑलरेडी उद्घाटन हो चुका है। ठीक है, 4 एकड़ क्षेत्रफल में हुआ है। यहाँ पर 9 लेयर्स का सिंथेटिक सरफेस है। ठीक बात है, दर्शकों क्षमता 2000 है। ये सब ठीक है, काम नहीं आएगा। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्या पूछेगा, टेनिस एकेडमी उद्घाटन कौन किए, क्वेश्चन नंबर 1, और जो ज्यादा महत्वपूर्ण है पूछेगा कहां है, तो Raipur. क्वेश्चन नंबर 2 पूछेगा भैया कहां है, सबसे ज्यादा चांस कहां है पूछने का, Raipur. फिर पूछ सकता है कि कौन उद्घाटन किया। चलिए अब इसके बाद हम लोग आ जाते हैं अपने इस वीक या इस 15 दिन के जो सेक्शन था उसमें लास्ट इंपॉर्टेंट current affairs पर। ग्रामीण पर्यटन के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ को बहुत अच्छी एक और कामयाबी मिली है रूरल टूरिज्म या विलेज टूरिज्म में, ठीक है। तो ध्यान रखना बेस्ट टूरिज्म विलेज 2023 इसका खिताब मिला है सरोधा दादर, कहाँ के, छत्तीसगढ़ के। आपको पता है कबीरधाम में है ये। तो सरोधा दादर जो है छत्तीसगढ़ का, उसको बेस्ट टूरिज्म विलेज 2023 का खिताब मिला है। तो विश्व पर्यटन दिवस 27 सितंबर 2023 को मनाया गया और इसी अवसर पर भारत मंडपम प्रगति मैदान नई दिल्ली में कार्यक्रम को आयोजित किया गया। और बेस्ट टूरिज्म विलेज प्रतियोगिता में जीता कौन है, छत्तीसगढ़ का सरोधा दादर। इसको सर्वश्रेष्ठ ग्रामों में सिल्वर कैटेगरी में क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है। सर्वश्रेष्ठ ग्रामों में कौन सी कैटेगरी में, सिल्वर कैटेगरी। और उसके बाद फिर ऐसा है कि आपको पता है ग्रामीण पर्यटन, सस्टेनेबल टूरिज्म, रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म, इसमें छत्तीसगढ़ जो है बहुत महत्वपूर्ण भूमिका को क्या कर रहा है, निभा रहा है। हालांकि महत्वपूर्ण चीज क्या है, तो महत्वपूर्ण चीज ये है कि आपको एग्जाम में क्या पूछेगा, तो आपको पूछेगा कि बेस्ट टूरिज्म विलेज का पुरस्कार छत्तीसगढ़ में कौन जीता, तो कौन जीता है भैया, सरोधा दादर। पहला क्वेश्चन, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन कि ये कब जीता, तो 27 सितंबर 2023। तीसरा पूछेगा विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाए, 27 सितंबर 2023 को मनाया गया है 2023 में, ठीक है। तो ये तीन है, बहुत डिटेल में पूछेगा तो कौन से कैटेगरी, तो सिल्वर कैटेगरी में सम्मानित किया गया है। ये चौथा क्वेश्चन को आप लोग क्या कर लेना, ये चार क्वेश्चंस को आप लोग रेडी कर लेना, ठीक बात। चलिए अब वीडियो को क्या करते हैं हम लोग कुछ क्वेश्चंस के साथ एंड करते हैं। पहला ही क्वेश्चन क्या है, स्वच्छता ही सेवा अभियान जो है इसका आयोजन कब से कब तक किया जा रहा है। चार ऑप्शन ए बी सी डी आपके सामने है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या है, ऊर्जा संरक्षण के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ को राष्ट्रीय स्तर पर कौन से अवार्ड से पुरस्कृत किया गया है, ठीक बात, ऑप्शंस आप देख सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है, पहला इथेनॉल प्लांट कहां बनकर तैयार हुआ है। उसके बाद लास्ट में फोर्थ क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ की पहली टेनिस एकेडमी कहां पर तैयार हुई है। ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं, ठीक बात। चलिए तो ये जो वीडियो है यहीं पर खत्म होता है। आप सभी से अनुरोध है, रिक्वेस्ट है कि आप ये जो क्वेश्चंस हैं इनको क्या करिए, तो फटाफट से कमेंट करके इसके आंसर्स को बताइए। और जैसे ही 1 से लेके 15 तक के current affairs का सेक्शन रेडी हो जाएगा, मोस्ट प्रोबेबली 16 अक्टूबर 17 अक्टूबर को मैं आप सभी के सामने फिर से हाजिर हो जाऊंगा, ठीक है। चलिए तो आप सभी से मिलूंगा मैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.